How Indonesia became a Muslim country. Welcome to Study IQ. मेरा नाम है aadesh Singh। दोस्तों, रिपब्लिक ऑफ Indonesia दुनिया की सबसे बड़ी आइलैंड कंट्री है, जो सत्रह हजार से भी अधिक आइलैंड से मिलकर बनी है, जैसे सुमात्रा, सुलावेसी, जावा एटसेट्रा। Indonesia एक मुस्लिम मेजॉरिटी कंट्री है, जहाँ लगभग 87% पॉपुलेशन मुस्लिम है, यानी Islam यहाँ का डोमिनेंट रिलीजन है। आपको यह शायद जानकर आश्चर्य होगा कि फर्स्ट सेंचुरी एडी में ही यहाँ हिंदुइज्म के इन्फ्लुएंसेस दिखना शुरू हो चुके थे और करीब सिक्स्थ सेंचुरी एडी में यहाँ बुद्धिज्म का राइज हुआ। इस आर्किपेलागो यानी आइलैंड्स के समूह में कई हिंदू और बुद्धिस्ट एम्पायर्स का राइज और फॉल भी हुआ, जैसे मजपाहित, शैलेंद्र, श्री विजय एटसेट्रा। Islam का राइज एट्थ सेंचुरी से शुरू हुआ और आज ये एक मुस्लिम मेजॉरिटी कंट्री है। आखिर ऐसा क्या हुआ जो यहाँ हिंदुइज्म और बुद्धिज्म धीरे-धीरे डिक्लाइन होते गए और Islam देर से राइज होते हुए भी यहाँ का डोमिनेंट रिलीजन बन गया? दोस्तों, आज की इस कहानी में हम जानेंगे कि किस तरह यहाँ Islam का राइज हुआ और कैसे एक डोमिनेंट रिलीजन बना। सबसे पहले नजर डालते हैं यहाँ के प्री इस्लामिक एरा पर। चलिए शुरू करते हैं। Pre Islamic Indonesia. दोस्तों, Islam के राइज से पहले इस आर्किपेलागो में हिंदू रूलिंग क्लास थी, जिनका कल्चर दरअसल एक हिंदू बुद्धिस्ट मिक्स था। Indonesia में इंडियन एलिमेंट्स का पहला असर इंडियन किंग अशोका के रेन में देखने को मिला। आप भी जानते हैं कि अशोका का रेन 269 से 232 बीसी के बीच रहा। उनका शुरुआती रूल वॉर्स और एक्सपेंशन का था, लेकिन 250 बीसी में हुए बैटल ऑफ कलिंग के बाद उन्होंने वॉर्स को त्याग कर बुद्धिज्म और अहिंसा को अपना लिया। उनका एम्पायर वेस्ट एशिया और South-East Asia के बीच ट्रेड का इंपॉर्टेंट रूट था। अशोका के बाद फोर्थ सेंचुरी एडी के गुप्ता एम्पायर के रेन में हिंदुइज्म का एक तरह से रिसर्जेंस हुआ और गुप्ता पीरियड के पेट्रनेज में हिंदू आइडियाज दूर-दूर तक ट्रैवल करने में कामयाब हुए। लेकिन दोस्तों, Indonesia में हिंदुइज्म के ट्रांसमिशन का मेन कारण था साउथ इंडिया। मॉनसून्स के कारण श्रीलंका और तमिल लैंड्स Indonesia से अच्छी तरह कनेक्टेड रहे। कॉमर्स के साथ कल्चरल और रिलीजियस इंटरैक्शंस भी होते रहे। साउथ इंडिया का इन्फ्लुएंस समय के साथ बढ़ता चला गया। सिक्स्थ और सेवेंथ सेंचुरी में पल्लवास और चोलास का आज के तमिलनाडु और आसपास की टेरिटरीज पर वर्चस्व था। चोलास ने एक पावरफुल नेवी भी बनाई थी और उनकी रेड्स इंडोनेशियन आइलैंड्स तक होती रहीं। इंडिया और Indonesia के बीच हुई इन्हीं इंटरैक्शंस का नतीजा है कि आज भी Indonesia के कस्टम्स, लैंग्वेज, आर्ट और आर्किटेक्चर सभी में एक स्ट्रॉन्ग संस्कृत इन्फ्लुएंस देखने को मिलता है। ये तो हुई प्री इस्लामिक एरा की बात। आइए अब जानते हैं Islam के इंट्रोडक्शन और उसके स्प्रेड के बारे में।
Introduction and spread of Islam. दोस्तों, Indonesia में Islam के इंट्रोडक्शन को तीन फेजेस में बांटा जा सकता है। फर्स्ट फेज जो 622 से 1100 एडी तक चला, सेकेंड फेज जो 1100 से 1500 एडी तक चला और थर्ड फेज जो 1500 से मॉडर्न टाइम्स तक रहा। आइए जानते हैं फर्स्ट फेज में क्या हुआ। फर्स्ट फेज दोस्तों, पहले फेज में इंडियन ओशन में होने वाले कमर्शियल एक्टिविटीज के बारे में Islam का इंट्रोडक्शन हुआ। दरअसल वेस्ट एशिया और ईस्ट एशिया के बीच ट्रेड सेवेंथ सेंचुरी में Islam के राइज से पहले से ही जारी था। यमन और पर्शियन गल्फ के मर्चेंट्स मॉनसून की मदद से मालाबार आते थे। वहां से श्रीलंका और Indonesia के जावा और सुमात्रा आइलैंड्स तक उनकी जर्नी होती थी। Islam के शुरू होते ही ये ट्रेड फलने फूलने लगा। अरब और पर्शियन मुस्लिम मर्चेंट्स ने इंडिया, ईस्ट अफ्रीका, Indonesia और चाइना के बल्क ट्रेड पर अपना कब्जा कर लिया। धीरे धीरे इन मर्चेंट्स की कॉलोनीज बनने लगी और 750 एडी से 1100 एडी के बीच इंडियन ओशन रिम में ये कॉलोनीज साइज और प्रॉस्पेरिटी में बढ़ने लगी। कहते हैं कि इन मर्चेंट्स की ऑनेस्टी और इंटेग्रिटी देखकर Indonesia और आसपास की कंट्रीज के लोगों ने Islam को एक्सेप्ट करना शुरू कर दिया। इसके अलावा इंटरमैरिजेस ने भी Islam के स्प्रेड में एक बड़ा रोल प्ले किया। यहां एक इंटरेस्टिंग बात यह थी कि इन मर्चेंट्स ने अपने कस्टम्स और कल्चर को लोकल पॉपुलेशन पर फोर्स नहीं किया, बल्कि वहां की लोकल कल्चर को अडॉप्ट करने के साथ-साथ Islam की डॉक्ट्रिन्स को भी इंट्रोड्यूस किया और इस तरह से मुस्लिम्स की पोजीशन सोसाइटी में प्रिविलेज्ड हो चुकी थी। इस फर्स्ट फेज में अरब और पर्शियन मर्चेंट्स द्वारा लाए गए Islam में शरिया और फिक्ह का इंपॉर्टेंस ज्यादा था। शरिया Islam लॉ को कहा जाता है और फिक्ह में शरिया लॉ के एक्सप्लेनेशंस होते हैं। यानी ओवरऑल देखा जाए तो Indonesia में जो अर्ली Islam आया वो मेनली एक इंटेलेक्चुअल लेवल का Islam था, जहां इस्लामिक लॉज और डॉक्ट्रिन्स को इंट्रोड्यूस किया गया। हज ने भी Islam के स्प्रेड में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया। अब आते हैं सेकेंड फेज पर और देखते हैं कि इस फेज में Islam के स्प्रेड में क्या चेंजेस देखने को मिले। सेकेंड फेज दोस्तों, सेकेंड फेज में ही Islam Indonesia में सबसे वाइडली स्प्रेड हुआ। जहां एक तरफ फर्स्ट फेज मेनली रिचुअल्स और लॉज पर बेस्ड था, वहीं दूसरी तरफ सेकेंड फेज में स्पिरिचुअल Islam की शुरुआत हुई। इंडोनेशियन आर्किपेलागो में Islam का स्प्रेड जियोग्राफिकल ऑर्डर में हुआ, यानी सबसे पहले सुमात्रा, फिर जावा और फिर आगे बढ़ता गया। अरेबिया के एक स्कॉलर शेख अब्दुल्ला आरिफ ने करीब 1100 एडी में सुमात्रा में Islam को इंट्रोड्यूस किया। नॉर्दर्न सुमात्रा के पहले रूलर जिन्होंने Islam को एक्सेप्ट किया वो थे जोहान शाह।
1204 में उन्होंने इस्लाम को एम्ब्रेस किया। लेकिन 1297 के रूलर सुल्तान मलिक अल सालेह के रेन में इस्लाम को मेजर बूस्ट मिला। खैर फोर्टीन सेंचुरी में आए सूफी ऑर्डर्स ने पूरे सुमात्रा में इस्लाम को वाइड स्प्रेड रिकग्निशन दिया और उसे फैलाया। Indonesia की सिटी पसाई इस्लाम के स्प्रेड का एक इंपॉर्टेंट सेंटर बन गई। थर्टींथ और फोर्टींथ सेंचुरीज के दौरान मंगोल और ततार इन्वेजन्स के चलते मुस्लिम कंट्रीज पर खतरा मंडरा रहा था। इसके चलते सूफीज, शेख्स और मर्चेंट्स इन डिस्ट्रक्शन से बचने के लिए Indonesia के फर्दर ईस्ट में माइग्रेट होने लगे और उनके साथ साथ इस्लाम का स्प्रेड Indonesia के फार ईस्ट में भी हुआ। फोर्टींथ और फिफ्टींथ सेंचुरी में एक इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट हुआ। इस दौरान जावा में एक हिंदू किंगडम मजपाहित का रूल था। इस किंगडम के छोटे राजा और लोकल चीफ्स के हाथ में पोर्ट्स और ट्रेड थे और बदले में वो मजपाहित रूलर को ट्रिब्यूट्स पे किया करते थे। जब वेस्ट एशिया यानी मुस्लिम वर्ल्ड और इन लोकल चीफ्स के बीच ट्रेड बढ़ने लगा तो ये चीफ्स एक एक करके इस्लाम में कन्वर्ट होने लगे और देखते ही देखते मजपाहित किंगडम एक मुस्लिम सल्तनत में कन्वर्ट हो गया। इस तरह एक एक करके इस्लाम एक आइलैंड से दूसरे आइलैंड पर स्प्रेड होता चला गया। अब आते हैं थर्ड और आखिरी फेज में। थर्ड फेज दोस्तों 1500 एडी से लगभग 1950 एडी तक चले थर्ड फेज में इस्लाम का कंसोलिडेशन कंटिन्यू रहा, जो सेकंड फेज में शुरू हुआ था। न सिर्फ कन्वर्जन्स बल्कि इस फेज में कल्चर और लिटरेचर का डेवलपमेंट भी शुरू हुआ। दोस्तों यहां पर एक चीज पर ध्यान देना जरूरी है। जब इंडिया में टर्क्स का इन्फ्लुएंस आया तो वहां एक नई लैंग्वेज का जन्म हुआ, उर्दू। लेकिन Indonesia में जब सूफीज ने इस्लाम इंट्रोड्यूस किया तो उन्होंने वहां की लोकल मलय लैंग्वेज को ही ट्रांसफॉर्म किया। उसमें नए अल्फाबेट्स इंट्रोड्यूस किए गए जिससे कुरान का प्रोनाउंसिएशन ईजी हो सके। अरबिक और फारसी वर्ड्स ने लैंग्वेज को इनरिच किया, जिसके चलते Indonesia के लोग इस्लाम की फिलॉसफी, थियोलॉजी और रैशनल साइंसेस से कनेक्ट हो गए। यानी वहां के लोग अब इस्लाम की इंटरनेशनल ब्रदरहुड से डायरेक्टली जुड़ गए और कॉमन मीडियम होने के कारण इस्लाम तेजी से स्प्रेड हुआ। दोस्तों थर्ड फेज में एक इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट और भी हुआ। इस फेज में Indonesia और आसपास की कंट्रीज में यूरोपियंस का अपीयरेंस हुआ। सबसे पहले पोर्चुगीज आए, जिन्होंने 1512 में मलक्का स्ट्रेट पर कब्जा कर लिया। मलक्का का डाउनफॉल होते ही लोकल स्कॉलर्स Indonesia के बाकी आइलैंड्स पर भी स्प्रेड होने लगे, जिससे जाहिर है कि इस्लाम भी स्प्रेड होने वाला था। इसके बाद एक एक करके यूरोपियन पावर्स इन्वेड करती रहीं, जैसे स्पेनिश, उसके बाद डच और फाइनली ब्रिटिश इन्वेजन्स हुए। इन यूरोपियन पावर्स से इंडिपेंडेंस पाने के लिए Indonesia और मलेशिया के लोगों के बीच एक सिंगल बॉन्ड था और वो था कॉमन लैंग्वेज और इस्लाम। इससे वहां के लोगों में यूनिटी बढ़ी और इस्लाम और भी स्ट्रांग होता चला गया।
और ट्वेंटियथ सेंचुरी के शुरुआत तक पूरा Indonesia आर्किपेलागो मुस्लिम डोमिनेटेड हो गया। खैर, यहाँ पर एक जरूरी सवाल और उठता है, वो ये कि जहाँ एक तरफ Indonesia में इस्लाम को एक वाइड स्प्रेड एक्सेप्टेंस मिला, लेकिन इंडिया में सिर्फ एक पार्शियल एक्सेप्टेंस ही मिला, ऐसा क्यों? दोस्तों, इसके कई रीजंस बताए जाते हैं। पहला तो ये कि भले ही इंडिया और Indonesia में इस्लाम का इंट्रोडक्शन मर्चेंट्स के थ्रू हुआ, लेकिन इंडिया में इलेवेंथ सेंचुरी में हुए लगातार मुस्लिम इन्वेजन्स के चलते एक कड़वाहट पैदा हो गई। यहाँ पर रूल करने वाली सभी डायनेस्टीज का ओरिजिन इंडिया के बाहर ही था, जबकि Indonesia में वहाँ के लोकल रूलर्स ने ही इस्लाम को एम्ब्रेस किया। दूसरा इंपॉर्टेंट फैक्टर था लैंग्वेज। इंडिया में कोर्ट लैंग्वेज थी फारसी। यहाँ की नेटिव लैंग्वेजेस उर्दू और हिंदी को कोर्ट लैंग्वेज नहीं बनाया गया, जबकि Indonesia में मलय यानी वहाँ की नेटिव लैंग्वेज को ही ऑफिशियल लैंग्वेज बनाया गया और उसी का ट्रांसफॉर्मेशन हुआ, जिसके चलते वहाँ के नेटिव लोग उससे और अच्छी तरह से जुड़ पाए। तीसरा फैक्टर था इंडिया में हिंदुइज्म का डीप पेनिट्रेशन। इंडिया में हिंदुइज्म ने बुद्धिज्म को रिप्लेस किया और साथ ही यहाँ पर एक रिजिड कास्ट सिस्टम डेवलप हुआ। स्कॉलर्स कहते हैं कि यह कास्ट सिस्टम इतना डीपली पेनिट्रेट कर चुका था कि और कोई भी नया रिलीजन इंट्रोड्यूस होना कठिन था। वहीं दूसरी तरफ Indonesia में कास्ट सिस्टम डेवलप नहीं हुआ था। कहते हैं कि यहाँ पर हिंदुइज्म राजाओं के द्वारा इंपोज किया हुआ एक टॉप टू बॉटम रूल था, यानी वहाँ के लोकल लोगों में हिंदुइज्म पॉपुलर नहीं हुआ था। और आखिरी रीजन था इंडिया की रीजनल डाइवर्सिटी, जहाँ लैंग्वेज, कल्चर और कास्ट बहुत वेरी करते थे। ऐसे में इस्लाम सिर्फ कुछ ही जगहों में लोगों को इन्फ्लुएंस कर पाया। इस ह्यूज डाइवर्सिटी के कारण हमेशा से रीजनल टेंशन्स बनी रहीं, जो एटीन्थ सेंचुरी में पॉलिटिकल मिलिट्री राइवलरीज के रूप में उभर कर आईं। यूरोपियंस ने इन्हीं टेंशन्स को एक्सप्लॉइट किया। वहीं दूसरी तरफ Indonesia में इस्लाम का एक्सेप्टेंस एकदम कंप्लीट था, जिसने वहाँ के लोगों को एक नेशनल कोहेसिवनेस और यूनिवर्सल सॉलिडेरिटी प्रोवाइड की। तो दोस्तों, ये थी Indonesia के एक ओरिजिनल नेटिव कल्चर के ट्रांसफॉर्मेशन की कहानी, जिस पर सबसे पहले हिंदुइज्म और बुद्धिज्म का इन्फ्लुएंस हुआ और फिर थर्टीन्थ सेंचुरी के बाद वो पूरी तरह से इस्लाम डोमिनेटेड हो गया।